अब जैसे ध्यान देना, अब जैसे हम लोग spread में करते हैं Call Spread को अब हम लोग सेल करके देखते हैं। Call Spread सेल करने का, अब जैसे मान लो मैंने यहाँ पर ये, मैंने यहाँ पर एक सेल जब मैं करता हूं, जैसे मान लो मैंने यहाँ पर क्या कर रहा हूं, लॉन्ग स्ट्राइक जो है 18,250 का एंड शॉर्ट स्ट्राइक जो है वो है मेरा, शॉर्ट स्ट्राइक जो है वो है मेरा 18,300। मैंने 100 पॉइंट का बेसिकली मेरे को spread सेल करना है, ठीक है। तो देखो कैसे होगा यहाँ पर, यहाँ पर देखो कैसे होगा। मैंने यहाँ पर क्या किया है, पहले इसको रीसेट करने दो एक बार, सॉरी। Spread में, Call Spread में मैं गया, मैं इसको सेल करता हूँ, ठीक है। तो देखो यहाँ पर बेसिकली मैंने क्या किया है, मैंने 18,250 का सेल किया है। मैंने बेसिकली क्या किया है, मैंने आ, जो नियर वाला जो कॉल ऑप्शन है उसको मैंने सेल किया है एंड दूर वाले को बाई किया है। ऐसा क्यों, मैं तुमको बताता हूँ, ठीक है। तो नियर वाले कॉल ऑप्शन को जब मैं सेल करता हूं ना, तो इसका मतलब क्या है, मैं सोच रहा हूं मार्केट ऊपर नहीं जाएगा, मार्केट नीचे की तरफ में जाएगा। तो जब मार्केट नीचे की तरफ में जाएगा तो कॉल का दाम गिरेगा, तो इस पर्सपेक्टिव से मैंने सेल किया है, ठीक है। अब दूर वाला बाय करने का रीजन क्या है, प्रोटेक्शन। अब जब मैंने सेल किया तो मेरे को सिक्सटी एट रुपीज का प्रीमियम आ गया। बट जैसे मान लो अगर मैंने सेल कर दिया, अगर मैंने सेल कर दिया और मार्केट ऊपर जाते गया जाते गया जाते गया, तो मेरे को नुकसान तो रुकेगा ही नहीं कहीं पर। इसीलिए हम लोग इंश्योरेंस बाय करते हैं एज अ प्रोटेक्शन। तो मैंने क्या किया, 100 पॉइंट ऊपर का ही बाय कर लिया, 100 पॉइंट ऊपर का ही बाय कर लिया, तो क्या हुआ, मेरा लॉस क्या है, रुक जाएगा, मेरा लॉस रुक जाएगा। अब देखो यहाँ पर इसको एकदम अच्छे से समझना, अब ये वाला स्ट्रेटेजी एकदम पूरा बढ़िया से समझना, ठीक है। तो बेसिकली इसमें हो क्या रहा है, 18,250 का मैंने सेल किया है, मेरे को प्रीमियम मिल गया 68 और मैंने प्रीमियम दिया है 31, तो नेट नेट मेरे को प्रीमियम कितना मिला है इसमें, 35 रुपीज, फॉर एग्जाम्पल 35 रुपीज का प्रीमियम मिल गया है। तो 18,250, तो I am protected. अब देखो यहां से चालू करते हैं, ठीक है। तो ये कौन सा पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है तुम्हारा 18,250। अब धीरे धीरे करके मेरा प्रॉफिट कम होना चालू होगा, अठारह हजार एटी टू नाइनटी वन। तो बेसिकली यहाँ पर आ, क्या है ब्रेक इवन, 18287 है, 18287 है, ठीक है। तो 18287 के बाद मेरा लॉस चालू हो जाएगा, but my loss is also limited, but my loss is also limited. देखो ना यहाँ पर मैक्सिमम लॉस दिखा रहा है, मैक्सिमम लॉस दिखा रहा है मेरा, मैक्सिमम लॉस कैसे आ रहा है हम तुमको बताते हैं, ठीक है। तो 100 पॉइंट हो गया ना, 100 पॉइंट, 100 पॉइंट का नुकसान है यहाँ पर, 18250, 18350, तो 100 इंटू पचास पांच हजार, बट मेरे को प्रीमियम भी तो मिला है, I have received a premium of 1875, तो 5000 माइनस 1875 करेंगे तो 3125 आएगा। ये वाला बताओ तुम लोग को समझ में आया कि नहीं आया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हम लोग को समझना पड़ेगा अच्छे से।
ये हम लोग को समझना पड़ेगा अच्छे से, ये वाला हम लोग को अच्छे से एकदम समझना पड़ेगा। बेसिकली इसमें मैंने क्या किया है, मैंने Call Spread को सेल किया है। Call Spread को देखो, मैं तुमको यहाँ पर ऐसे समझाता हूं, ठीक है। अब जैसे मान लो ये जो Call Spread है ना, सो Call Spread को सेल करने का मेन मोटिव क्या है, ध्यान देना। Call Spread को अगर हम लोग सेल करते हैं तो इसका मतलब क्या है, मेरे को ये लग रहा है मार्केट जो है, मार्केट जो है वो नीचे जाएगा। तो मैंने यहां पर क्या किया, 18,250 का सेल कर दिया, और लेकिन सेल कर दिया और मार्केट अगर ऊपर जाते गया जाते गया जाते गया तो मेरा तो लॉस रुकेगा ही नहीं। हर एक पॉइंट जो मार्केट ऊपर जाएगा मेरे को 50 रुपए का नुकसान होगा, क्योंकि लॉट साइज 50 है। तो इसलिए मैंने 18,350 का बाय कर लिया, मैंने 18,350 का बाय कर लिया। तो 18,350 का बाय करने से क्या हुआ, अब देखो यहां पर मेरा मैक्सिमम लॉस क्या हो जाएगा, 100 इंटू फिफ्टी, पांच हजार। और इसके लिए मैंने प्रीमियम ले लिया, जैसा कि मैंने आपको दिखाया, प्रीमियम मेरा मोटा मोटी मान लो 35 है, तो 35 into fifty, thirty five into fifty net premium basically, जो आया माइनस जो गया, ठीक है ना। तो ये सबको क्लियर है? पहले ये, ये वाला बताओ मेरे को, ठीक है, ये वाला बताओ मेरे को, ये वाला सबको क्लियर है, ठीक है, ओके। अब जैसे मान लो मैं यहां पर निफ्टी के जगह में बैंक निफ्टी में आपको दिखाता हूं, ठीक है। बैंक निफ्टी में spread, Call Spread हम लोग तो बाय करके देखते हैं, ठीक है। मान लो अभी जो मार्केट जो चल रहा है वो आपका 44,000 चल रहा है, ठीक है। सो 44,000 का मैं एक बाय करता हूं एंड 45,000 का मैं एक सेल करूंगा, ठीक है। मैं सेल करूंगा अगले महीने का, या फिर मान लो जो इंडेक्स होता है ना उसका हर हफ्ता एक्सपायरी होता है, तो अगला एक्सपायरी आपका थर्सडे को है, उसके बाद वाला थर्सडे है 1 जून, तो मैं 1 जून का एक्सपायरी का एक लॉट बाय करता हूं, ठीक है। तो मैंने क्या किया यहां पर देखना, ओहो ये चेंज हो गया, एक मिनट रुको, I will just reset this. Bank Nifty spread, it's 44,000 का बाय है एंड 45,000 का सेल है 1 जून बाय, ओके Call Spread. तो Call Spread बेसिकली कैसा होता है, ऐसा होता है। तो अब जैसे देखो इसमें क्या हुआ है, मैंने जो बाय किया है Call Spread में, इसमें मेरा प्रीमियम लगा है 401 रुपए का, ठीक है। और मैंने जो सेल किया है, मैंने जो सेल किया है, <clears throat> मैंने जो सेल किया है उसमें मेरा, मैंने जो सेल किया है उसमें मेरे को प्रीमियम क्या है, मिला है ना आया है, मिला है ना गया है, आया है। तो 401 रुपए मैंने प्रीमियम दिया है और 75 रुपीज जो है वो मेरा क्या हो गया, प्रीमियम आया है, ठीक है, 401 रुपया दे दिए और 75 रुपीज प्रीमियम आया है, तो नेट नेट मेरा प्रीमियम कितना गया? नेट नेट मेरा प्रीमियम गया है 325 के आसपास, ठीक है ना। सो बैंक निफ्टी में 25 का लॉट होता है, सो 325 इंटू 325 इंटू 25 करेंगे तो मेरा आएगा लगभग 8000 के आसपास। अब इसमें होगा क्या, देखो मेरा बात समझना, मैंने 44,000 का कॉल बाय कर लिया, नेट नेट मेरा प्रीमियम लगा है 325 रुपए का, तो देखो मेरा ब्रेक इवन उसी के हिसाब का आएगा, 44327 आ रहा है। अब समझा 44327 का मतलब क्या है? 44327 के ऊपर मेरा क्या चालू होगा? प्रॉफिट। बट मेरा प्रॉफिट जाके रुक जाएगा कहां पर? मेरा प्रॉफिट जाके रुक जाएगा 45,000 में, क्योंकि मैंने 45,000 का कॉल सेल भी किया है। अब अगर मान लो 45,001 रुपीज होता है तो जो एक रुपया आएगा एक कॉल से और एक रुपया जाएगा एक कॉल से, तो नेट नेट मेरे ये जो ग्राफ है ऐसे कंसिस्टेंट हो जाएगा। तो देखो ये वाला जो पॉइंट है, this is 45,000, this is 45,000, clear. And नीचे तरफ में क्या होगा, नीचे तरफ में अगर मान लो नीचे चला गया तो मेरा नेट नुकसान कितना है, 325 रुपए जो प्रीमियम दिए। ये सबको क्लियर है कॉल spread? ये सबको क्लियर है कॉल spread? बोलो हाँ कि ना। ये सबको क्लियर है कॉल spread, ठीक है ना। उसके बाद में आप देखेंगे हम लोग बनाते हैं spread में put spread, ठीक है, put spread बनाते हैं। put spread अगर Buy कर रहे हैं, put spread अगर Buy कर रहे हैं तो मेरा बेसिकली ऑब्जेक्टिव ये है कि मार्केट नीचे जाएगा, और put spread अगर सेल करते हैं तो मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है। तो एक put spread सेल का स्ट्रेटेजी बनाते हैं पच्चीस तारीख का, ठीक है ना। तो बेसिकली यहां पर ऐसे लॉन्ग लिखा है बट ये होगा माइनस और ये वाला होगा प्लस, क्योंकि मैंने सेल पे दबाऊंगा, ठीक है। सो आई एम डूइंग 44,000 का सेल एंड 43,500 का बेसिकली Buy, ठीक है। सो मैं सेल कर रहा हूं, तो देखो यहाँ पर ऐसा कुछ, अच्छा मैं पुराना वाला हटाना भूल जा रहा हूँ, एक मिनट रुको। सो spread में मैं जाऊंगा put spread 44,000 एंड 43,500 का सेल, ओके। तो देखो कुछ ऐसा बन रहा है। अब इसका मतलब क्या है, ध्यान देना, अब इसका मतलब क्या है, ध्यान देना। अब इसमें क्या हो रहा है, आप अगर देखेंगे, आप जो सेल कर रहे हो 44,000 का, उसमें your earning premium 270 rupees, 276 rupees, ठीक है। एंड आप जो Buy कर रहे हो आपका प्रीमियम लग रहा है 107। सो नेट नेट जो आप प्रीमियम दे रहे हो मोटा मोटी इज 160, सॉरी मोटा मोटी जो आप प्रीमियम कलेक्ट कर रहे हो, मोटा मोटी जो आप प्रीमियम कलेक्ट कर रहे हो that is 160 rupees, that is 160 rupees. उसको अगर आप 25 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आएगा आ, कितना आएगा, वो आपका आएगा 4215। सो बेसिकली 4215 रुपीज। सो ये बेसिकली क्या है, आपका मैक्सिमम प्रॉफिट है। सो अभी स्ट्रेटेजी का मतलब क्या है, आप अगर समझेंगे तो ये स्ट्रेटेजी में बेसिकली हो क्या रहा है, ये स्ट्रेटेजी में बेसिकली हम लोग क्या कर रहे हैं, ध्यान से समझना। इस स्ट्रेटेजी में हम लोग का मेन एजेंडा क्या है कि मैंने सेल किया है, जो एकदम एट द मनी का जो पुट है उसको मैंने सेल किया है, मतलब मार्केट ऊपर जाएगा। तो मार्केट जब ऊपर जाएगा, मार्केट अगर ऊपर जाता है तो पुट का दाम कम हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसमें बेसिकली मैंने जो प्रीमियम कलेक्ट, अब देखो मार्केट अगर नीचे जाएगा तो मेरा नुकसान चालू हो जाएगा, समझा। और मैंने प्रीमियम कितना कलेक्ट किया है, मैंने प्रीमियम कलेक्ट किया है नेट में 160। तो देखो मोटा मोटी यहाँ पर जो ब्रेक इवन आएगा 43832। सो 43832 के नीचे अगर जाता है, जैसे देखो ये है तुम्हारा 44,000, धीरे धीरे प्रॉफिट गिरा, जीरो पे आएगा 43832 पे, ठीक है ना, 43832 पे। और 43832 जो है, 43832 जो है उसके नीचे जाने से मेरे को नुकसान चलो, but my loss is limited, my loss is limited. देखो यहाँ पर क्या है, आप अगर देखेंगे मैंने 44,000 का सेल किया है एंड 43,500 का बाई कर लिया, तो maximum spread loss is 500 into 25, 12,500। But उसमें भी अगर आप देखेंगे 12,500 में भी अगर आप देखेंगे तो मेरे को प्रीमियम कलेक्ट हुआ है 4,215 रुपया का। तो 12,500 में अगर मैं माइनस कर दूंगा 4,215 रुपया, तो मेरा मैक्सिमम लॉस आ जाएगा 8285, मेरा मैक्सिमम लॉस आ जाएगा 8285। ये सबको क्लियर है, देख लो, ठीक है, ये वाला सबको क्लियर है, देख लो पहले इसको अच्छे से, ये वाला सबको क्लियर है, देख लो आराम से, ठीक है। अब जैसे मान लो मैं Straddle में गया, मैं एक बैंक निफ्टी का Straddle बनाता हूं एट द मनी, ठीक है। तो मैं इसको करता हूं, एक मिनट पहले मेरे को रीसेट करने दो। Straddle का मतलब बेसिकली क्या हो गया, अब मैं एक स्ट्रेटेजी बनाऊंगा, तुम लोग को उसको एक एक करके समझाना है, ठीक है ना। So we will start with Niharika, ठीक है ना। So I am doing a straddle 44,000 buy straddle, okay. So अब इसका मतलब क्या है निहारिका, तुम पूरा बढ़िया से समझाओ, बोलो।
अम, इसमें हमको
देखो ये साइड वाला को तुम यूज कर सकती हो, ठीक है ना।
<clears throat> टू
Straddle मतलब क्या होता है, एट द मनी का call पुट दोनों बाय करना, क्योंकि यहाँ पर मैंने लॉन्ग Straddle किया है, ठीक है।
हाँ।
एट द मनी का दोनों call पुट को बाय करना, ठीक है।
हम्म,
अब तुम बोलो
हाँ, तो अगर हमने बाय किया तो हमने दोनों जगह पे प्रीमियम पे किया है, तो टू थर्टी,
कितना कितना प्रीमियम पे किया, पूरा डिस्क्रिप्टिव वे में समझाओ, कितना कितना प्रीमियम पे किया, कैसे किया, पूरा डिस्क्रिप्टिव वे में बताओ।
हाँ,
हाँ
टू थर्टी सिक्स का प्रीमियम और टू सेवेंटी सिक्स का प्रीमियम हमने पे किया है।
ठीक है।
और
और बैंक निफ्टी में हमारा जो लॉट साइज होता है वो बेसिकली कितने का होता है, 25 का हमारा लॉट साइज होता है, ठीक है।
ट्वेंटी फाइव का। तो टोटल प्रीमियम हो जाएगा हमारा two thirty six plus two seventy six into twenty five,
Very good, which is
अ, हमारा ऑलमोस्ट फाइव फिफ्टी।
स्क्रीन नहीं, स्क्रीन पे ही है, देखो स्क्रीन पे तुमको सब
हाँ अच्छा हाँ, ट्वेल्व ट्वेल्व थाउजेंड एट हंड्रेड का हमने
12,826, क्योंकि this is the maximum loss.
सिक्स का, हाँ, maximum loss,
Option buying में जो मैक्सिमम लॉस होता है वो क्या होता है? जितना हमने प्रीमियम पे किया है।
प्रीमियम अमाउंट।
ठीक है, ठीक है।
तो ये मैक्सिमम लॉस हो गया। एंड के बाद एक मिनट,
सो, मैं आपसे क्वेश्चन ये रेज करना चाहता हूँ, ये ब्रेक इवन का कॉन्सेप्ट क्या है, मतलब how do we get this break evens, and अगर कोई लॉन्ग Straddle करता है तो उसके पीछे उसका क्या स्ट्रेटेजी है, तुम पहले मेरे को ये समझाओ।
लॉन्ग, एक मिनट, हाँ तो अगर हमारा प्राइस बेसिकली फोर्टी थ्री फोर एटी सेवन से फोर्टी फोर फाइव वन थ्री के बीच,
ये 43,487 आया कैसे?
ये हम लोगों का अंडरलाइन मतलब वो जो जिस प्राइस पे हम लोगों ने खरीदा है उसके बेसिस पे हुआ ना।
44,000 का जो स्ट्राइक प्राइस है हम लोग का, 44,000 का जो स्ट्राइक प्राइस है उससे अगर टोटल प्रीमियम को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मेरा 43,4, हाँ सब्ट्रैक्ट और ऐड करने से मेरा ब्रेक इवन है।
हाँ। हम्म हम्म सब्ट्रैक्ट और ऐड। हाँ, रेंज आ जाएगा।
बिकॉज बेसिकली व्हाट डू यू थिंक, अगर मैं Straddle लॉन्ग कर रहा हूं तो उसके पीछे मेरा क्या आउटलाइन है, बेसिकली मेरा क्या मेंटालिटी है,
हम्म। और
बताओ। अगर मैं Straddle लॉन्ग कर रहा हूं तो उसके पीछे मेरा स्ट्रेटेजी ये है कि मार्केट में एकदम पूरा तूफान आ जाए, क्योंकि मान लो मार्केट अगर मान लो जीरो भी हो जाता है ना तो भी मेरा मैक्सिमम लॉस क्या है, my maximum loss is limited to 12,826 rupees.
हम्म हम्म
और अगर मार्केट 1 लाख भी चला जाएगा ना तो भी क्या है, मेरे को नुकसान नहीं, मेरे को तो प्रॉफिट है ना।
हम्म
कोई भी एक तरफ अगर मूवमेंट हो जाए बहुत जोर का तो मेरे को बहुत प्रॉफिट होगा, बोलने का मतलब ये, ठीक है। मार्केट अगर इस रेंज में रहेगा तो मेरे को नुकसान है, इस रेंज में रहेगा तो प्रॉफिट किसको है, सेलर को है, ठीक है, बिकॉज उसने ये प्रीमियम खाया है मेरे से, ठीक है। देख लो, तो मेरा जो ऊपर तरफ में जो ब्रेक इवन आएगा, मार्केट अगर 44,510 रुपीस के ऊपर जाएगा तो मेरा प्रॉफिट चालू होगा, एंड मार्केट अगर 43,487 के नीचे जाएगा तो मेरा प्रॉफिट चालू होगा, ठीक है। So is this thing clear? अच्छा, नाउ नेक्स्ट तुम्ही को बताना है, यही Straddle को अगर मैं मान लो सेल करता हूं तो अब ये तुम अच्छे से समझाओ, ट्राई करो।
तो अगर हमने सेल किया है तो हमको प्रीमियम आया है। Again the premium that we get is going to become 236 276।
ठीक है।
तो ये हमारा मैक्स प्रॉफिट होगा, बिकॉज एज अ बायर हम लोगों का मैक्स प्रॉफिट उतना ही हो, सॉरी एज अ सेलर हमारा उतना ही प्रॉफिट हो सकता है।
हम्म।
uh, uh, हाँ, लॉस में अब फिर से हम लोगों का, अम, अगर within four thirty, within four thirty, forty three, four eighty seven and forty four five one three में हुआ तो हम लोगों को प्रॉफिट होगा, बिकॉज हम लोगों का, हाँ, हमारा स्ट्रैटेजी है कि हमारा, द मार्केट विल नॉट, मतलब मार्केट ज्यादा वॉलेटाइल नहीं है, ज्यादा चेंज नहीं होगा।
क्योंकि वी आर सेलर्स और हम लोग का ये वेरी गुड। सेलर्स क्या चाहते हैं मार्केट से? Low volatility, and buyers expect very high volatility.
hmm.
ठीक है, हाँ बोलो, आगे बोलो।
हम्म। तो, तो अगर हमारा, अपार्ट फ्रॉम,
मेरा इसमें मैक्सिमम प्रॉफिट ये क्यों है? क्योंकि और कोई प्रॉफिट नहीं हो सकता है क्या मेरा? ये प्रॉफिट क्यों है मेरा?
नहीं, बिकॉज हम लोगों को इतना ही, हमारा प्रीमियम जो सेलर्स का जितना प्रीमियम होगा उतना ही उनका प्रॉफिट होगा।
वेरी गुड, जो प्रीमियम है that is my maximum profit. And जैसे मान लो लॉस कब होगा, अगर मान लो 43,487 के नीचे चला जाएगा तो लॉस होगा, एंड 44,513 के ऊपर चला जाएगा तो मेरे को लॉस होगा।
हम्म। और तो तभी लॉस होगा।
ठीक है, okay okay.
हम्म।
So now what I am doing is I am making one strategy. ठीक है, so and I will give Ruchita 2 minutes of time and then she will explain. Okay, ठीक है, ये पूरा स्ट्रेटेजी है, 2 मिनट का टाइम ले लो एंड देन बेसिकली आपको ये स्ट्रेटेजी मेरे को पूरा समझाना है। ठीक है, हाँ हाँ बोलो रुचिता बोलो।
अ, हाँ सर, तो इसमें हमने फोर्टी थ्री थाउजेंड का पुट ऑप्शन सेल किया है और फोर्टी फाइव थाउजेंड का कॉल ऑप्शन बाय भी सेल किया है, तो दोनों केस में हमने सेल किया है तो प्रीमियम मिलेगा।
तो ये जो 43,000 और ये जो 45,000 ये क्या है, इन द मनी है, एट द मनी है कि आउट ऑफ द मनी है? अभी मेरा एट द मनी बेसिकली मेरा जो वो है, जो स्पॉट है वो मेरा 44,000 है, तो 44,000 के हिसाब से तुम बताओ।
ओके, तो फोर्टी फोर थाउजेंड के हिसाब से put put option in the money होना चाहिए।
गलत, 44,000 है तो 43,000 के नीचे जाने से लॉस होगा अगर सेल किए हैं तो।
हाँ, नीचे का।
तो 43,000 तो आउट ऑफ द मनी हुआ ना।
अच्छा।
एक बात समझो, एक चीज समझना तुम पहले, जैसे मान लो एक चीज समझना, मैं बोल रहा हूं स्ट्राइक प्राइस मेरा है 43,000, ठीक है, और मेरा स्पॉट है 44,000, पुट ऑप्शन है, ठीक है ना, पी प्लस फॉर एग्जांपल। तो अगर आज एक्सरसाइज करेंगे तो कितना रुपया मिलेगा? आज अगर एक्सरसाइज करेंगे तो कितना रुपया मिलेगा? जीरो, क्योंकि 43,000 के नीचे जाने से पे ऑफ चालू होगा ना, और स्पॉट तो 44,000 है। यही अगर हम बोलते हैं कि मेरा जो स्पॉट है वो 45,000 है, अगर मान लो यही हम बोलते हैं कि मेरा जो स्पॉट है वो 45,000 है, तो, तो उस केस में क्या होता? 45,000 के अगर आज हम एक्सरसाइज करते तो क्या होता? 45,000 माइनस 44,000, राइट? 45,000 के नीचे से पे ऑफ चालू होगा, तो ऑलरेडी तो 1000 पॉइंट नीचे है, तो इस केस में मेरा 1000 रुपया क्या होता? बेसिकली प्रॉफिट, माने अभी का जो मेरा पे ऑफ है बेसिकली, ठीक है ना। सो ये आउट ऑफ द मनी है, Strangle मतलब ही आउट ऑफ द मनी होता है, ठीक है, Strangle मतलब ही आउट ऑफ द मनी होता है। हाँ अब आगे बोलो।
हाँ सर, स्क्रीन, स्क्रीन,
बोलो। हम्म, हम्म, करे करे, हाँ बोलो।
तो दोनों हमने सेल किया है तो हमें प्रीमियम मिलेगा 42.95 और 15.95।
हम्म।
और तो उस हिसाब से अपना टोटल प्रीमियम होगा, अ, लाइक 59 रुपीज अप्रोक्सीमेटली।
हम्म।
ये निफ्टी, अ, बैंक निफ्टी है तो 25 का लॉट, तो 1472 अपना मैक्सिमम प्रीमियम होगा। तो अगर मार्केट, अ, अगर, अ, सपोज अपना अभी 44,000, 40, अ, कितना चल रहा है अभी अपना मार्केट?
44,000 मार्केट स्पॉट मान लो 44,000 चल रहा है।
हाँ, तो अपना ब्रेक,
43,956 है तो 44,000 मान लो।
हाँ, तो अपना ब्रेक इवन होगा बेसिकली पुट हमने 43,000 का बाय किया है तो 43,000 माइनस 59 रुपीज जो हमने प्रीमियम पे किया है, 58 सॉरी प्रीमियम मिला, सॉरी प्रीमियम मिला है जो, एंड, uh, uh, कॉल वाले साइड में होगा 45,000, uh, uh, प्लस, uh, 58।
पे नहीं किया बेटा, मिला है, सेल किया तो प्रीमियम मिला है ना। हम्म। बेसिकली इस रेंज में मेरे को प्रॉफिट होगा 1472 का, बट अगर मान लो 42942 के नीचे जाता है और अगर मान लो 45058 के ऊपर जाता है तो मेरे को क्या होगा, नुकसान चालू हो जाएगा, क्योंकि मैंने क्या किया है, सेल किया है।
हाँ।
Whenever I am selling, I assume that the market will be stable. Okay, तो ये, ये मेरा आइडियोलॉजी है इसमें, ठीक है। इसमें देखो लॉस जो है वो अनडिफाइंड है, क्योंकि मार्केट एकदम ऊपर चला गया तो बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा, एकदम नीचे चला गया तो बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला क्लियर है, ठीक है। अब एक लास्ट है जो मान्या बेसिकली बताएँगी, ठीक है। Strangle ही मैं लेता हूं, मैं लॉन्ग लेता हूं। अ, यहाँ पर मैं बेसिकली करता हूँ, अ, 42,500 एंड 44,500 का मैं बाय करता हूँ, ठीक है। तो अब बेसिकली मान्या तुम बताओ। हाँ चलो रेडी।
तो सो सेल किए हैं पुट एंड कॉल, तो फर्स्ट ऑफ ऑल प्रीमियम हमें पे करना होगा 19.6।
है सेल थोड़ी किए हैं,
बाय किया ना, तो प्रीमियम पे करना होगा 19.6 और 66.45।
हाँ बाय किए हैं। हम्म।
उस हिसाब से टोटल प्रीमियम हमारा हुआ 86 रुपीज।
Very good.
तो मैक्सिमम हमारा जो लॉस होगा that will be the total of both the premiums.
Okay.
86 into 25 का लॉट है तो 2151।
हम्म। हम्म।
ये हमारा कांस्टेंट लॉस होगा बिटवीन
सो 86 इंटू 25, सो 2151 का मेरा मैक्सिमम लॉस होगा, राइट?
जो स्ट्राइक प्राइस,
क्योंकि ये मैंने प्रीमियम पे किया है।
हाँ, यस। तो this will be the constant loss between the both the strike price, that is 42,500 and 44,500, and जो ब्रेक इवन होगा that will be 22,500 minus 86, which is approximately
ठीक है। 22, फिर से बोलो, आपने क्या बोला?
42,500 minus
42,500 माइनस, क्योंकि मैंने प्रीमियम पे किया है एंड उधर में प्लस हो जाएगा।
86। हाँ।
मैंने 86 बेसिकली प्लस माइनस करेंगे दोनों स्ट्राइक से, राइट?
हाँ, राइट।
लोअर में माइनस करेंगे, अबव में प्लस करेंगे। तो इस रेंज में क्या होगा, मेरे को नुकसान होगा, और अगर बहुत नीचे चला जाएगा तो मेरे को प्रॉफिट चालू हो जाएगा, बहुत ऊपर मतलब बहुत ऊपर मतलब 44586 के ऊपर प्रॉफिट, 42414 के नीचे प्रॉफिट, राइट?
हाँ, तो उसके यस, हाँ।
ठीक है, ओके ओके। सो आज बेसिकली हमने ये किया है, ठीक है। सो ये वाला जो रिकॉर्डिंग है ये मैं डाल दूंगा, और कल भी हम लोग आगे का करेंगे, थोड़ा एडवांस Strategies करेंगे, ठीक है, थोड़ा एडवांस Strategies करेंगे। मैंने बेसिकली मैं आपको रिवीजन नोट से नहीं कराऊंगा, I will just, uh, give you a marking कि आपको रिवीजन नोट से क्या-क्या करना है। एक बार आप लोग क्वेश्चन नंबर मार्क कर लो, ठीक है। Uh, बुकलेट 2 में आओ एक बार, बुकलेट 2 में आना, बुकलेट 2 में मार्क कर लो। क्वेश्चन नंबर मैं लिख देता हूँ, इजी रहेगा आप लोग के लिए। मैं, मैं रिवीजन नोट से कुछ भी नहीं कराने वाला हूँ, और कल बेसिकली हम लोग इसको खत्म कर लेंगे, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ अपने को क्या-क्या करना है। बुकलेट 2 में क्वेश्चन नंबर 2 है, ठीक है। उसके बाद में, अ, आपका है क्वेश्चन नंबर 2 के बाद में है क्वेश्चन नंबर 16 है, क्वेश्चन नंबर 16 है, ठीक है ना। उसके बाद में आपका क्वेश्चन नंबर 25 है, 25 है, 29 है, ठीक है। उसके बाद में, आ, बस ये 4 क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो ये 4 क्वेश्चन, आ, आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो कल वाले क्लास के बाद फिर आप ये वाला प्रैक्टिस कर पाएंगे, ठीक है। Thank you all of you.